नमस्कार, आज की सबसे बड़ी खबर निवार चक्रबाती तूफान से जुड़ी है निवार तूफान से रपठने के लिए पुदुचेरी और तमिलाडू में तैयारिया जोरूपर है तूफान के समुद्र तट से टकराने में अब कुछ ही घंटे बाकी है इसलिए दोनों राज्यों में सरकारी एजिंसियों ने लोगों को बचाने में अपनी पूरी ताकत जोब दी है लोगों को घरों में रहने की अपील की गई है हाना कि निवार तूफान से पहले तमिलाडू के कई हिस्सों में बारिश हो रही है जिसके बाद NDRL की टीमों को तैनात किया गया है चकरवाती तूफान की चाल पर नज़र रखने के लिए हाई टक एमर्जिंसी कंट्रोल सेंटर बनाए गये है सेंटर का संपर का हर सरकारी महग में से है और अबसे कुछी घंटों में निवार तूफान पुदुचेरी तमिलाडू के समुद्र तट से टकराएगा लेकिन इससे पहले ही उसका असर दिखना शुरू हो गया है चेन्ने में तूफान का असर भी दिखने लगा है कई जगों पर जोरदार बारिश हो रही है पुदुचेरी में निवार तूफान के वज़े से सौ सो इक सो बीस किलोमीटर प्रति घंटे के अफ्तार से हवाएं चल सकती है साइकलों निवार के चलते पुदुचेरी में धारा एक सो चवालिस लगा दी गई है फिरहाल मैं जो पुदुचेरी का एमजी रोड का जो मुक्य बाजार है वहाँ पर हूँ और आप देख सकते हैं कि सारी जो दुकाने हैं वो बंद है यहाँ पर आदेश है कि कोई भी ज़रूरत ना हो तो बाहर ना निकले आपात जुस्तितियां हैं उसी में ही चाहे फाय ब्रिगेट पुलीस या मेडिकल की इमर्जनसी कोई है तब ही उनको चालू रखने का आदेश हैं और बिलकुल आप देखे हैं सड़के पूरी तरह से सुमसाम दिख रही है यहाँ पर जरूर दिख रहे हैं लोग अपनी जरूरती की चीजों के लिए चाहें सबजी हो या दूद हो उस तरीके से लेने के लिए यहाँ पर निकले हैं पुलिश की गस लगाता रहेगी और लोग जरूरत नहों तो गरों के बार ना निकले यह भी आदेश दिये गए हैं तो जैसा कि आपने देखा चेन्ने समयत कई ऐसे शेहर हैं जहां पर निवार तूफान आने से पहले तेस बारिश हो रही है पुड़ुचेरी से हमारे संबादाता जनक दवे हमारे साथ जुड़ गए हैं जनक निवार की आठ से पहले जहां आप मौझूद हैं वहाँ पर इस वक्त किस तरह की तस्वीर है कुछ कवरेज की इशू लग रही है पर आपके आवाज से मैं सुन पाना है उसके मुताबिक कुड़ु कुपम अभी इलाका है मैं आपको कुछ तस्वीरे दिखा देता हूं यहाँ पर एक पर देखे, पर आपको तौड़ लगतातार जारी है जिस तरह के से शितिए भानी हुए उसके मुताबिक पुरा बाजार बनद है आपको थोड़ा जूम करके दिखाएंगे तो देख से अंदादर लगेगा कि पूरा इलाका में बंद पड़ा हुआ है लोगों को घर से बाहर नहीं निकलने के लिए कहा गया है तो कुल मिला के कहें पुलीस लगातार गश्ट लगा रही है यहाँ पर कोई बाहर न निकले और चुगी जानवाल की सुरक्षा का सवाल है वहाँ पर कोई भी के वेक्टिकों कोई नुक्सान ना पहुंचे यह प्रशासन देखना चाहता है विसी के चलते है बाजार जो है व के बारे में जानकारी ली अधिकारियों ने बताया कि पिछले 6-8 घंटों में तूफान की रफ्तार कब हुई है पुदुचेरी के मुख्यमंत्री वीनाराण सामी ने निवार तूफान आज शाम तक समंदर के तट से टकराएगा और लोगों को सुरक्षे जगों पर रहने के लिए कहा गया है सरकी थरीकी की तैयारिया खासता रुपे और लिटेस अब्डेट किया है साइक्लों निवार को अभी आज रात को कल सब्सक्राइब तक उन्होंने पुदुचेरी को क्रास करने के लिए स्थी दिया है हमारा प्रदेश शरकार उसको डिल करने के लिए इ हमारा पुदिचारी में इतना डिपार्टमेंट है पीड़मीडी, वाटर सप्लाई, एलेक्रिसिटी, फिशरीज, एल्थ डिपार्टमेंट, अग्रिकल्चर, कोस्गाट ये सबको हम इकटा करके फरसों मेंने मीटिंग किया ये मीटिंग में मेरा वादा था उनको, ये अभी ये साइक्लोन, 110-120 किलोमेटर स्पीड में आने के लिए से दिये, अभी 140 तक आने के लिए दे, ये वेदर डिपार्टमेंट में बोल रहा है, उसके लिए हम पूरा तायर करके रखना, पब्लिक को अवेर्नस क्रियेट करना, लोग उन्हेने वाटर लागिंग एरिया में है, उनको, स्कूल में, मैरे जाल में, उनको रखने के लिए, उनका पूरा, फूड बागेरा पूरा गेने के लिए, वसा करने के लिए हमपूई दिया तो पुदुचेरी के मुख्यमंत्री चक्रवाती तूफान से निपठने के लिए किस तरह की तैयारियां की गई है उसकी जानकारी देते हुए जनक दवे लगातार पुदुचेरी से हमारे साथ हैं जनक हाई टेक एमर्जिंसी कंट्रोल सेंटर इसकी भी लगातार बात हो रही है क्या है ये कंट्रोल सेंटर और इस चक्रवाती तूफान के दौरान ये कंट्रोल सेंटर किस तरह से काम करेंगे नहीं आपकी आवास ठीक से नहीं मिल पा रही पर मैं जो समझ पा रहा है उसके मुताबिक छाद आप किस तरीके से एड्मिर्शिशन प्लान किया गया है वो पूछ नहीं है तो यहां पर जिस तरीके से हमने मुक्यमंदरी को सुना उन्होंने जिस तरीके साज आपात बैठक भी बुलाई थी तमाम अपसरों को साथ में रहते हुए एंडियारब की तीम टीमों को तैनात किया गया है साथ ही मैं सेना को भी बुलाया गया है तो ऐसे मैं अपना प्रबंदन की जितनी स्थिति हो जकी वो जितने सुचारू डंग से लागू हो उसका उन्होंने पूरा उन्होंने देखा और उसके बाद कहा कि किसी भी तरीके से जानमाल को नुकसान नहीं पहुचना जाए जितना हो सके और इसलिए पुलिस पर भी कहा कि अब मैक्सिमम कर्फ्यू जासी स्थितिला है जिसके चलते लोग गरों से बाहर ना निकले निया बिलकुई बिलकुल तो जैसा आप बता रहे हैं कि धारा 144 लागू की गई है और इसके साथ ही साथ जितनी दुकान हैं दफ्तर हैं ओफिसस हैं सबको बन किया गया है ताकि लोग जहां हैं वहीं पर रहें और इस तूफान से सुरक्षित रहें इस बीच निवार तूफान का असर चेने ही में साफ दिखने लगा है चेने की कई लाकों में जूतार बारश हो रहे है इसके बात कई घरों में पानी निकालने की कोश़श में जुटे हुए है तस्वीरे आत देखने हैं उदर सड़कों पर भी कई फीट पानी भर गया है इस पानी में कई गाडियां आधी डूबी नजर आई जबकि कई लोग अपने घरों से पानी निकालते हुए भी दिखाई दिये रूख करेंगे एक बार फिर से हम जनक का जनक भले ही लोगों को ये कहा गया हो कि अपने घरों में रहें लेकिन ये तस्मीरे बता रही है कि जिस तरह की बारिश हो रही है जिस तरह का आधी तूफान आ रहा है ये जो पानी है ये लोगों के घरों के अंदर तक गुज़ गया है और वो भी लोगों के लिए काफी समस्या पैदा कर रहा है जनक आप मुझे सुन पा रहे हैं मेरे ख्याल में जनक ते खबारी अवास नहीं जा रही है लेकिन ये दो तस्वीरे आप देखिए किस तरह से पानी में गाडियां डूबी हुई और घरों के भीतर और घरों के बाहर बिलकुल एक तरह का नजारा है यानि कि लबाला पानी हर तरफ और ऐसा इसलिए क्योंकि जो गाडियां चल रही है उनकी भी तस्वीर आप देख सकते हैं कि किस तरह से हर तरफ पानी ही पानी है तो चक्रवाती तुफान निवार के आने से पहले कुछ इस तरह की स्थिती है और यही वज़े है कि समंदर किनारे भी जो लोग मौजूद है उनको वहां से हटा कर जनक हमारे साथ एक बार फिर से जुड़ गए हैं जनक अगर आप मुझे सुन पा रहे हैं लोगों की मुश्किले कम नहीं हो रही है क्योंकि जिस तरह की बारिश हुई है उससे सड़कों पर भी पानी है और लोगों के घरों के भीतर भी पानी है चलिए मेरे ख्याल मैं कुछ टेकनिकल डिफिकल्टी की वज़े से जनक तक हमारी आवाज नहीं जा रही है आगे हम उनका एक बार फिर से रोख करेंगे लेकिन इस बीच निवार तूफान से रपठने के लिए पूरी तैयारी कर ली गई है पुदुचेरी तमिलाडू आंद्रप्रदेश की सरकारे तूफान पर नजर बनाए हुए हैं देखें तीनों राज्यों में एंटे आरेफ को तैनात किया गया है जबकि एंटे आरेफ की 20 टीमों को अलर्ट पर रखा गया है नौसेना ने भी तूफान से निपटने की पूरी तैयारी कर ली है और नौसेना के जहास और राहत बचाव टीम पूरी तरह से तैयार है इतना ही नहीं नौसेना तमिलाडू और पुदुचेरी प्रशासन के संपर्क में है निवार तूफान को देखते हुए प्रशासन न मच्छवारों को समंदर में नहीं जाने की चेतागी दी है समंदर किनारे बसे लोगों को निवार तूफान की वज़े से सुरक्ष जगों पर बेज दिया गया है साइकलो निवार को लेकर क्या तैयारिया की गई है इसको लेकर हमाई साथ बात करने के लिए है अभी तक क्या आप लोग ने अनलाइस किया है देखे अभी जो आएमडी का प्रेडिक्शन है उसके आधार पर हम लोग कारवाई कर रहे है और जो कारवाई हो रही है वो रिकी और इवाक्वेशन की कारवाई हो रही है जो prediction है उसके इसाब से शाम देर शाम हो सकता है midnight तक ही landfall होने की संभावना है और ये जरूर है कि पहले ये एक deep depression से होते हुए severe cyclone की category में आते हुए अब very severe cyclone की category में आया है इसका मतलब है कि 120 km प्रतिगंटे जो हवा चलती है उससे ज्यादा हो सकती है 130 तक जा सकती है और gusting wind 145 km प्रतिगंटे हो सकती है इसके मद्दे नजर हमारे जो commandant है वहाँ पर एक battalion है चन्नाई के पास तो वहाँ से commandant और जो state emergency operation center है वहाँ पर बैठी हुई है खुद monitor कर रही है यहाँ से हम लोग control room से monitor कर रहे है और जो भी evacuation की कारवाई है तमिलनाडू सरकार और पॉणिचेरी सरकार की एजनसिया अल्ड़ी उसमें लगी हुई है जिसमें NDRF भी मदद कर रही है और पुड़ुचेरी से हमारे समबादाता जनक एक बार पिर से हमारे साथ जुड़ गए है जनक यह बताईए संक्षिप में बताईएगा कि कुल में लाकर के पुड़ुचेरी की अगर बात करें तो किस तरह के राहत के इंतिजाम इस वक्त वहाँ पर दिखाई दे रहे हैं आप मुझे सुन पा रहे हैं जनक जनक आप तक मेरी आवास पहुंच रही है मेरे खाल में जनक तक हमारी आवास नहीं पहुंच रही है और देखे नौसेना के जहाज और राहत बचाव की टीम को तयार किया गया है तमिलाडू पुड़ुचेरी प्रशासन के संपर्क में नौसेना है पुड़ुचेरी और तमिलाडू में रेड अलर्ट है जबकि आंधरप्रिदेश और तेलंगाना में यलो अलर्ट है आज देरात निवार से निपठने की ये जो तैयारी है इसको पूरा किया गया है और उससे पहले समंदर में जिस तरह की तेज और उची लहरे है उसकी भी तस्वीर है आपके सामने इस वक्त की सबसे बड़ी खबर तमिलाडू और कुदुचेरी से ही है जहां अपसे कुछ गंटे बाद निवार तूफान अपना कहर बरपा सकता है मौसम विभाग के मुताबिक निवार की वज़े से 100-500 किलोमीटर तक की रफ्तार से तेज अमाय चल सकती है किसी भी तरह की एमरजिंसी से निपठने के लिए NDRF की 20 टी में तैनाद की गई है जबकि नौसिना के जहाजों को भी अलर्ट पर रखा गया है पुछी घंटों में टकराएगा तुफान निवार तमिल नाडू उद्दू चेरी में भारे बारिश समंदर में उठनी लगे उंची लहरे तेज हवाओं का कोहराम शुरू सबसे बड़ी और हिला कर रख देने वाली खबर आ रही है निवार तुफान से जुड़ी जिसने तमिल नाडू से लेकर पुद्दू चेरी तक कहर परसाना शुरू कर दिया है चैन्ने की सड़कों पर यहां वहां तूटे बड़े पेड निवार तुफान की आहट की गवाही दे रहे हैं अभी तो हवाओं की रफ्तार सौ किलो मिटर प्रती घंटे तक भी नहीं पहुची है लेकिन तेज हवाओं के साथ भारी बारिश ने सड़क किनारे लगे पेड उखार कर फेट दिये हैं हम आपको निवार आने के पहले की कुछ तस्वीरें दिखाते हैं जिन में तेज हवाओं की वज़ा से पेड़ों खडगाए हैं कई जगा सड़कों पर बारिश का पानी भर गया है एंडी आरप के जवान भी तैनात किये गए हैं मौसम विभाग की टीमें भी हालात पनजार रखे हुए हैं लेकिन समंदर में उची लहरों ने अभी से लोगों को डराना शुरू कर दिया है मौसम विभाग ने तमिलनाडू और पुद्दू चेरी के ताटिये इलाकूं के लिए पहले ही अलर्ट जानी का रखा है लोगों को घरों में रहने के हिदायत दी जा रही है कई जगहों पर तो धारा 144 भी लगा दी गई है कोई आज घरों से बाहर ना निकले और धारा 144 वैसे है आपास जो स्तिती में जो ज़रूरी सिवाए हैं वही केवल चालू रहेगी उसके लवा सब से वाओ को बंद करने का मुक्ष्यमंत्री ने आदेश दिया है और यहां पर आप देख सकते हैं कि अभी भी मौसम जिस तरीके का है सुबह सुबह ही तेज रफतार हवाएं चलनी शुरू हो गई है और यह जैसे जैसे साइकलों निहार तट के नस्दीक आएगा वो वैसे वैसे वहां की तेज हवाएं बढ़ती जाएगी सतर असी की स्पीड से बढ़ते हुए एक सो चालीस पैतालीस और एक सो पच्छतर तक तेज हवाएं चल सकती है आज शाम तक पुद्दुचेरी और तमिलनाडू के कई जिलों में निवार दुफान का असर पड़ेगा मौसम विभाग के मताबिक सौ सी एक सु पैतालीस किलोमेटर प्रति घंटी की रब्तार से हवाई चलेंगी पुद्दुचेरी और तमिलनाडू में रेड अलर्ट जारी किया गया जबकि आंद्रम्रदेश तेलंगाना के कुछ जिलों में यलो अलर्ट जारी किया गया प्रशासन ने लोगों को घरों से ना निकलने की हिदायत दी है लुए किसी भी अमर्जेंसी से निपटने के लिए बड़ी संख्या में NDRF के जवान तैनाव किये गये है इब वेलासि抟ी बहुत हो जाएगा इसको जल्दी से जल्दी लोगों को निवारन देने के लिए यह पुरा अमरा सरकार तैयर है मौसम विभाग के मुताबेक निवार तुफान आज देर शाम या रात तक कारेक काल और महाबली गुरम के दट से तकरा सकता है आशंका जताई जा रही है कि निवार की वज़ा से भारी तबाही हो सकती है बिजली के खंबे तूट सकते हैं पेड उखड सकते हैं रेल की पट्रियां उखड सकती हैं मोबाइल पोन के टावर तूट सकते हैं कच्चे घर ढह सकते हैं शेहरों में पानी भर सकता है इसलिए लिवार तुफान के रास्ते में पढ़ने वाली जगह उपर लोगों को घरों में रहने और साफधन रहने की सलाह जारी की गई अभी निवार तुफान आने में कुछ घंटे बाकी लेकिन समंदर की उची लहरों का खौफ मच्छवारों पर साफ दिखाई दे रहा है ज्यादातर मच्छवारों ने अपनी नावों को सुरक्ष जगहों पर पहुँचा दिया है और मौसम विभाग की सलाह पर तटिये इलाखों में बसे लोगों को सुरक्ष जगहों पर पहुचा दिया गया है तुफान की वज़ा से छोटी नदियों में बाड़ भी आ सकती है इसलिए तमिलाडू में कई जगहों पर बांधू को मजबूत करने के लिए 27,000 से ज़्यादा रेट की बोरिया तैयार की गई है आशंका जदाई जा रही है कि तुफान गुजरने के बाद राहत के लिए इंडी आरफ के साथ सेना की मदद भी लेनी पड़ सकती है इस बीच मौसम वबा के मुताबिक निवार तुफान आज 30,000,000 से टकराएगा और दक्षन भारत के तमिलाडू और पुडुचरी समित कई लागों में इससे भारी तबाही की आशंका है हमारे साथ DG IMD है मृतिंजर महपात्रा साथ सर ये बताईए कि कितना सीवियर है ये और किस तरह के डैमेज के आशंका है आप लोगों को अभी साइकलो निवार एक सीवियर साइकलो स्टरम जैसे यहां केंद्रेभूत है पुडुचरी से लगवाग 250 किलामेटर दक्षिंपूर दिशा पे बेवा बंगाल पे और ये धिरे धिरे उतरपस्चिम दिशा पे गती कर रहा है तामिलेड और पुडुचरी कोस्ट की त है और यह दरे बढ़कर 120 से 130 किलमेटर प्रति होने का हमारा पुर्बान मान है और यही विंड स्पीट के साथ यह तोट को पार करेगा आज मधिरा तुक और यह करायकाल और मामलापुर के बीच में पुडुचरी की आस्वास एरिया में तोट को पार करे गया तो आप सुन रहे थे कि किस तरह से निभार सान बचने के लिए तैयारियां पूरी तरह से कर दी गई है देखिए पुडुचरी और तमिलाडू में रेड अलर्ट खोशित किया गया है आंधर प्रदेश और तेलंगाना में यलो अलर्ट खोशित किया गया है लेकिन उससे पहले किस तरह से जबर्दस तूफान अंधी और बारिश जिस वज़े से हर तरफ पानी ही पानी साइक्लोन निवार का असर अभी से पुडुचरी के तटिये हिलाकों में देखने को मिल सकता है आप मेरे पीछे देख सकते हैं कि जो पुडुचरी का ये समुंदर है उसकी जो लहरे है किस तरीके से उफान पर है और ये लहरे और भी उची होगी चूंकि जैसे जैसे जो स अखरी बन एक सो चालीस से लेकि एक सो पचातर किलो मिट्र प्रति घंटे की रफ्तार से ये साइक्लोन इंत्तिये हिलाकों को मल्लपूरम से लेके किराइकल के बीच में हिट करेगा और ये पुडुचरी का इलाका है और वहां पर ये बारी नुकसान तबाही मचा सकता है ये अंदेशा है और मौसम विबाग ने ये जब कहा है ऐसे में लोगों को यहां से सुरक्षित जगहों पर बेज दिया गया है और जो ये चाहिए ये पुला का टूरिस्ट स्पॉट है आप मेरे जिक से देखते हैं यहां पर जो होटल्स हैं वो होटल्स भी पुरी तरसे करा दी गई है यहां पर किसी को रहने की इजाज़त नहीं है ये डुमस टेशन इलाका है पुड़ी चरी का और यहां पर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से पुरे का पूरा इलाका है वो पुरा सुमसाम फिलहाल दिख रहा है कौडन कर दिया गया है दो से तिन किलोमेटर पहले ही इस इलाके में आने के लिए कोई भी वेक्ति को इजाज़त नहीं है पुलिस वहां पर पहरा बनाए हुए है और आज शाम को ये साइकलोन हीट करेगा कैटेगरी टू के मैं रखा गया है इसको ऐसे में कैटेगरी टू के जो मतलब होता है वो साइकलोन की जो अलग इस चक्रवाती तूफान के आने से पहले ही जबरदस बारिश के चलते सड़कों के साथ-साथ लोगों के घरों में भी पानी भर गया है इस बीच तीन राज्यों में इंडियारेफ की 30 टीमों को तैनात किया गया है और इंडियारेफ की 20 टीमें हाई अलर्ट पर हैं लेकिन उससे पहले हम आपको बता दें कि तूफान के पहुंचने से पहले ही कई जगों पर तेज बारिश का दौर भी शुरू हो गया है इन में तमिल आजों के राज्थानी चेने भी शामिल है यहां अचानक मौसम ने करवट ली और जहमा जम बारिश शुरू हो गई यह तूफान में कई फीट लहरे उठने के बाद तेज हवाएं भी चलनी शुरू हो गई जैसे जैसे तूफान करीब आता जाएगा लहरों की उच्छाई और हवाओं की रफ्तार भी जो है वो बढ़ती ही जाएगी हम सीधर उख करना चाहेंगे संबादाता जनक दवे हमारे स जनक यह बताईए कि किस तरह से जो तैयारियां हैं उनके बीच में NDRF की जो टीम है वो किस तरह के एहतियातन कदम उठा रही है देखें सबसे पहले आज नेहा वही किया कि जो पेड़ है जब पुड़ी चरी और चुकी पूरा इलाका कर रहा है अब देखें तो समुद्री से कुपास होने के चलते ग्लश ग्रीन इलाका है ऐसे में कई ऐसे जो पेड़ है वो और जोखिंबरे साबित हो सकते है तो उनको पहले तो कट किया गया जिसके चलते वो नुक्सान ना पहुंचे और उसके अलावा भी NDRF जगह जगह पर मौजूद है जो कंट्रोल रूम है वहाँ पर भी एक NDRF की टीम है कि जैसे कोई की बड़ी खबर हर्याना के अंबाला से आ रही है अंबाला में दिल्ली की तरफ कूच कर रहे किसानों के साथ पुलस की जड़प होई है नए क्रिशी कानूनों के खिलाफ सेक्णों की संख्या में किसान दिल्ली में आकर प्रदर्शन करना चाहते हैं लेकिन उन्हें पुल पुलिस ने बलप्रयोग के साथ वॉटर कैनन का भी इस्तमाल किया। इसके बाद किसान सड़क पर ही आंडोलन करने के लिए बैट गए। पुलिस ने बलप्रयोग के साथ साथ वॉटर कैनन का भी इस्तमाल किया। किसानों के खलाफ दिल्ली कूच करने की तैयारी में थे और वहां जाकर आंडोलन करना चाहते थे। इस पहले ही अंबाला में किसानों की पुलिस से जड़प हो गई। दस्वीर हारे आना के अंबालत से आ रही हैं और इन तस्वीरों में देखें कितनी बड़ी संक्टा में वहां पर पुलिस फोर्स हैं। और क्योंकि किसानों ने ये कहा कि वो दिल्ली कूछ करके नए कृशी कानूमों के खलाफ करेंगे विरोध तो इसको लेकर उने रोकने की दिशा में ये जबर्दस पुलिस का बन प्रेयों। ऐखो अब लोगों की सुक शान्थी के लिए ताकि लोगों को सुविधा नहों लोगों की सांति पुरान जिंदगी में भिगन ना पड़े इसलिए हमें बाडर सीज करने पड़े हैं। शरकार पूरी तरह से तैयार है, शरकार अपने परदेश की जनता कोई असुविदा ना हो, कस्ट ना हो, दुख ना हो, उसके लिए पूरी तरह से बचन बाता है। युमेदार गाउं के साथ है, उनको आमने सूचना दे दिया है, और ये सूचना अपने सोचल मीडिया पर निदालनी है। दरसल नए कुशिबिल के खलाफ पंजाब और अर्याना से, सेकडों किसानों ने दिल्ली की तरफ कूच किया है। किसान संग्टनों का कल और शुक्रवार को दिल्ली में प्रदर्शन का एलान है। खास्तोर पर पंजाब के लुध्याना, हर्याना के अंबाला, सिर्सा और दूसरे बड़े जिलों की किसानों ने दिल्ली की तरफ कूच किया है। किसान अपनी ट्राक्टर ट्रॉली के साथ दिल्ली आ रहे हैं। हालन कि किसानों को दिल्ली आने से रोकने के लिए हर्याना के कई जिलों में भारी संख्या में पुलिस बल को तैनाथ किया गया है। में इस तरह से अंदूलन करना चाहते थे में किसान और उस से पहले ही दिली पुलिस ने दिर्शा से दिल्ली की तरफ बढ़ रहे किसानों को रोकने के लिए बैरिकेट लगाए गए हैं लेकिन किसानों ने इन बैरिकेट्स को जबरन हटा दिया है। दिल्ली पुलिस ने साफ कर दिया है कि किसी भी किसान संगठन को अभी दिल्ली में प्रदर्शन करने की इजासर नहीं दी जाएगी।